नमस्कार, आप देख रहे हैं कंचन टीवी, आपके साथ मैं हूं गौरव राजपूत। कोरोना की दूसरी लहर अब कमजोर पड़ने लगी है। धीरे धीरे देश भर में जो आंकड़े हैं वो तेज गति से कम हो रहे हैं। लेकिन इसी बीच सबसे बड़ी बात और सबसे महत्वपूर्ण बात जो हर एक व्यक्ति को समझनी होगी वो यही कि टीकाकरण कोरोना से लड़ने का एकमात्र उपाय है। जी हां, वैक्सीनेशन के दम पर ही कोरोना जैसी घातक बीमारी से लड़ा जा सकता है। यही बात समझाने के लिए अलग अलग राज्य सरकारें कई तरह के प्रयास कर रही हैं, क्योंकि लोगों के मन में, खासकर ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोगों के मन में कई तरह की आशंकाएं घर कर गई हैं, जिसके बाद लोग टीकाकरण से दूरी बना रहे हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो सरकार है, अलग अलग राज्यों की सरकार है, वो प्रयास कर रही है कि लोगों को किस तरीके से मोटिवेट किया जाए, प्रोत्साहित किया जाए। इसे लेकर मध्य प्रदेश के निवारी में भी पुलिस ने एक अनोखा तरीका निकाला है जिससे लोगों को टीकाकरण के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है। जी हां, निवारी में पुलिस अब उन लोगों को जिन्होंने वैक्सीन लगवा ली है, यानी जिन जो वैक्सीनेट हो गए हैं, उन्हें अब एक बैच पहना रही है जिसके अंदर लिखा हुआ है कि मैं एक असली देशभक्त हूं क्योंकि मैंने टीका लगवा लिया। यानी ऐसा कर कहीं ना कहीं पुलिस उन लोगों को प्रोत्साहित कर रही है, उनका मनोबल बढ़ा रही है ताकि वो आगे कई और लोगों को प्रोत्साहित कर सकें और जो टीकाकरण की रफ्तार है वो तेज हो सके। साथ ही जिन लोगों ने टीकाकरण नहीं करवाया है उन्हें भी एक बैच पहनाया जा रहा है, उनके कपड़ों पर भी एक पोस्टर लगाया जा रहा है जिसके ऊपर लिखा है कि मेरे से दूर रहें, यानी मुझसे दूर रहें क्योंकि मैंने टीका नहीं लगवाया। तो यानी ये एक अच्छी पहल कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश की पुलिस के द्वारा की गई है ताकि लोगों में एक जागरूकता बढ़े और लोग टीकाकरण की ओर जो है वो आकर्षित हो सके और लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जाकर वैक्सीन लगवाएं। तो आप भी ये वीडियो देखिए किस प्रकार पुलिस जो है वो भरसक प्रयास कर रही है मध्य प्रदेश में कि टीकाकरण की रफ्तार को बढ़ाया जाए।
क्या है आप? अरे बढ़िया यार, हाँ कौन बढ़िया ऐसे लोगों को बताओ कि भाई वैक्सीन लगवा के लाओ, नहीं तो वहाँ गाड़ी देने में ऐसे सुनना पड़ता है देश के लिए। अरे सब सुनना पड़ता है। जो वैक्सीन लगवा के आए हम उनको सम्मानित कर रहे हैं, जो नहीं लगाए उनको बता रहे हैं कि भाई वैक्सीन लगवाओ, ठीक है। लोगों को बताना मैंने वैक्सीन लगवाई इसलिए मेरे को सम्मानित किया गया। उधर से उनको ये समझो कि शर्म आनी चाहिए।
अरे नहीं साहब, वो तो जब और का मजबूरी है, वो तो देश भर की।
कोरोना अपनी सुरक्षा के लिए ना। क्या लिखा है इसमें, पढ़ो जोर से पढ़ो, पढ़ो क्या लिखा है आप पढ़िए।
पढ़ लो साहब।
लाल टोपी जोर से,
मुझसे दूर रहे,
मुझसे दूर रहें, मैंने अभी कोरोना का टीका नहीं लगवाया।
जोर से आप भी पढ़िए, जोर से पढ़ो कि वहां तक सुनाई दे। आप ना पढ़ो, अपना अपना अपना।
मुझसे दूर रहे, मैंने अभी कोरोना का टीका नहीं लगवाया।
आप क्या लिखा पढ़ो, जोर से पढ़ना।
अब साहब हमें कोनो उल्टे में दिखा दो, कोनो
अरे लो पढ़ो,
मैं सच्चा देशभक्त हूँ बोलो। मैं सच्चा देशभक्त हूँ क्योंकि मैंने कोरोना का टीका लगवाया।
टीका लगवाया है
बोलो भारत माता की जय।
जय।
जय
तो आप लगवाएंगे टीका?
जी।
कब लगवाओगे?
जी बिल्कुल, जाके सर।
हाँ तो लगवा लेना, लोगों को बताना है, घर तक पहन के जाना, बताना कि हमने टीका नहीं लगवाया इसलिए हमें मिला है इतना। पढ़ाई दे रहा रुको रुको रुको, इससे पढ़, थोड़ा जोर से लगाइए जाकि दूर रहे लोग को सुनाई दे।
बोलो, मुझसे दूर रहे, मैंने कोरोना मैंने अभी कोरोना का टीका नहीं लगवाया। मुझसे दूर रहे, मैंने अभी कोरोना का टीका नहीं लगवाया।
कब लगवा लेंगे?
कल परसों लगवा लेंगे।
वाह बढ़िया, बहुत आपके हौसले के लिए ताली मेरी तरफ से। कल लग जाना चाहिए, ठीक है। शिक्षक श्री आलोक कुमार सिंह।